हेलो स्टूडेंट्स, आज का अपना जो टॉपिक है वो है EXPONENTIAL FUNCTION। क्या भाई हमारे पास है EXPONENTIAL FUNCTION, जो कि 11 मई को फाउंडेशन का जो टेस्ट होना है उसके अंदर आपके पास लॉगरिथम फंक्शन के साथ साथ EXPONENTIAL FUNCTION के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन भी आएँगे। और यहाँ मैं EXPONENTIAL FUNCTION है वो करवा रहा हूँ, इस पर आप लोग अच्छे से ध्यान से इसको समझेंगे, जो प्लस वन और प्लस टू दोनों ही क्लासेस के लिए इम्पोर्टेंट है। A function f such that r tends to R, क्या भाई, a function such that r tends to R defined by f x is equals to a raise to the power x. क्या भाई, f x is equals to a raise to the power x. It means a है वो एक कांस्टेंट है, constant raise to the power variable, where a greater than zero, a है वो ऑलवेज पॉजिटिव होगा हमारे पास, and a not equals to zero, a है वो हमारे पास नॉट इक्वल्स टू वन, किसके इक्वल नहीं होगा भाई, वन के इक्वल नहीं होगा, क्योंकि वन पे ये नॉट डिफाइंड होता है हमारे पास। Is called the EXPONENTIAL FUNCTION। तो EXPONENTIAL FUNCTION के लिए क्या पढ़ा आपने कि constant raise to the power variable, किसी भी कांस्टेंट की पावर। यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं इसके अंदर ले रहा हूँ, अगर मैं ये कह दूँ कि f x is equals to two raise to the power x है, तो ये भी EXPONENTIAL FUNCTION है। F x is equals to five raise to the power x है, ये भी एक EXPONENTIAL FUNCTION है। या मैं कह दूँ f x is equals to one upon three raise to the power x है, ये भी क्या है, EXPONENTIAL FUNCTION है। और यहाँ पे अगर हमारे पास f x is equals to e raise to the power x है, तो ये भी एक EXPONENTIAL FUNCTION है, क्योंकि ई की वैल्यू है वो टू और थ्री के बीच में लाई करती है, और बिटवीन टू एंड थ्री है तो ये आपका ए ग्रेटर देन वन की कंडीशन को फॉलो करता है। तो constant raise to the power variable, constant की पावर अगर वेरिएबल में है तो वो क्या कहलाएगा, EXPONENTIAL FUNCTION। तो EXPONENTIAL FUNCTION की डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी आप सबको। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। जब भी कोई फंक्शन है तो उस पर डोमेन और रेंज पे तो बात आएगी आएगी हमारे पास। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले domain of EXPONENTIAL FUNCTION। EXPONENTIAL FUNCTION है वो ऑल रियल नंबर्स के लिए डिफाइंड होते हैं। क्या होते हैं हमारे पास ये, ऑल रियल वैल्यूज़ के लिए। F x is equals to a x में आप एक्स के प्लेस पे जीरो रख लो, माइनस रख लो, पॉजिटिव रख लो, कोई भी रियल वैल्यू रख लो आप, यहाँ पे आपका फंक्शन डिफाइंड है। तो जो डोमेन बनेगी हमारे पास है वो बनेगी क्या, आर बनेगी।
तो यहाँ से अपने पास कोई भी फंक्शन है, डोमेन और रेंज तो है ही है उसके पास, तो डोमेन बनेगी हमारे पास आर और नेक्स्ट रेंज ऑफ एफ। आप अगर x की वैल्यू जीरो भी पुट करोगे तो भी आपका रिजल्ट वन आएगा भी। X की वैल्यू पॉजिटिव में कितनी भी रखते जाओ आपके पास, यहाँ पे अपने पास से या नेगेटिव में रख लो, दोनों ही तरह से वैल्यू है वो जीरो कभी भी नहीं आएगी। हाँ, जीरो से लेकर के इन्फिनिटिव तक हमारे पास है वो इस फंक्शन की वैल्यू आए। तो डोमेन रियल नंबर, रेंज है वो आपका open interval zero to infinity. अब हमारे पास कंडीशन गिवन है अभी a greater than zero and a not equals to zero. अब ए ग्रेटर देन जीरो में तो ठीक है, ऑल पॉजिटिव ले लिए, लेकिन साथ में a not equals to one की कंडीशन आ गई। So we have the following cases. Case first, first जो केस बन गया when a greater than one, क्योंकि यहाँ पे देखिए केवल ए पे ही तो डिपेंड है, ए की वैल्यू जीरो से वन के बीच हो सकती है और ए की वैल्यू वन से ग्रेटर हो सकती है। तो ए ग्रेटर देन वन अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ तो हमारे पास f x is equals to a raise to the power x या वाई इज इक्वल्स टू ये लिख सकते हो आप। तो इसके अंदर क्या बनेगा हमारे पास है f x is equals to आपका कहलाएगा जो a raise to the power x है वो लेस देन वन बनेगा, four x less than zero equals to one होगा, four x is equals to zero greater than one होगा हमारे पास, four x greater than zero. ये सब कंडीशन कैसे लिख दी गई है आप लोग ध्यान दे सकते हो। यहाँ पे मैं कोई भी फंक्शन लिख दूं, फॉर एग्जांपल मैंने f x is equals to two raise to the power x लिख दिया। आप खुद ऑब्जर्व कर सकते हो x value less than zero का मतलब एक्स की वैल्यू अगर कोई भी नेगेटिव वैल्यू आप लोगे, आप सपोज कीजिए कि आपने माइनस वन ले लिया तो ये वन अपॉइंट टू बन गया भाई। अब वन अपॉइंट टू है वो लेस देन वन है। एक्स की कोई भी नेगेटिव वैल्यू यूज़ कर लो, आपका रिजल्ट है वो किस में आना है, लेस देन वन में आना है। आप अगर x की वैल्यू जीरो पुट करते हो तो किसी भी नंबर की पावर जीरो लोगे तो किसके इक्वल आएगा, वन के इक्वल आएगा। और ऐसे ही अगर आप two raise to the power x greater than zero positive ले रहे हो, अगर वन भी ले रहे हो तो टू आ रहा है, टू ले रहे हो तो फोर आ रहा है, तो आपके पास ये केस बनेगा। नेक्स्ट हमारे पास बात आती है, साथ ही साथ मैं इसका बता दूं भी ग्राफ क्या है जो आपके पास है, हमारे पास ये बनेगा भाई इसका ग्राफ। तो ग्राफ के लिए आप लोग ध्यान दे सकते हो।
Graph of exponential function. Exponential function का ग्राफ बनाएँगे तो हमारे पास जब a greater than one है उस कंडीशन के लिए आपका जो ग्राफ बनेगा वो आपके लिए मैं बता दूं, यहाँ पे x की वैल्यू ज़ीरो ले रहे हो तो y की वैल्यू वन तो आ ही रही है। ये पॉइंट हो गया हमारे पास ज़ीरो कॉमा वन। X की वैल्यू ज़ीरो ले रहे हो तो y की वैल्यू क्या आ रही है हमारे पास, ये वन आ रही है। तो इसका जो ग्राफ है वो आपके पास इस टाइप से बनेगा भाई ऐसे, और ये यहाँ पे एक्स एक्सिस है, इसको टच नहीं करेगा, इसको क्रॉस नहीं करेगा। क्या होगा, एक्स एक्सिस को यहाँ पे ना तो ये टच करेगा और ना ही इसको क्या करेगा, ये क्रॉस करेगा। ये ग्राफ है किसके लिए, ए ग्रेटर देन वन के लिए। अब ये तो एक स्टैंडर्ड फॉर्म हो गई हमारे पास, किसके लिए भाई, y is equals to a raise to the power x और a greater than क्या हो गया, वन हो गया। अब इसी के लिए मैं एक्चुअल ग्राफ आपको बना के दिखा रहा हूँ। मैंने यहाँ पे फंक्शन ले लिया, let y is equals to f x is equals to two raise to the power x। ये एक EXPONENTIAL FUNCTION ले लिया और इस EXPONENTIAL FUNCTION का ग्राफ बना रहा हूँ मैं, और इसका ग्राफ बना रहा हूँ तो आप लोग ध्यान दीजिए, ये हमारे पास इधर आ गया x और इधर आ गया भाई y आ गया। सबसे पहले मैंने यहाँ पे x की वैल्यू पुट कर दी ज़ीरो। अगर मैं x की वैल्यू ज़ीरो रख देता हूँ तो y की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे वैल्यू रख दी x की वन, वन रख दूँ तो y की वैल्यू हमारे पास टू बनेगी भाई। X की वैल्यू अगर मैं टू पुट कर दूँ तो y की वैल्यू हमारे पास क्या बनेगी, फोर आएगी। ऐसे ही आप देख सकते हो सम नेगेटिव वैल्यूज़ का मैं यूज़ कर लूँ, अगर मैं माइनस वन पुट कर दूँ तो वन अपॉन में टू आएगा। X की वैल्यू माइनस वन रख दी जाए तो two raise to the power minus one बनेगा, जो कि वन अपॉन टू बन गया। मैं अगर माइनस का टू पुट कर दूं तो आप देख सकते हो यहाँ से बनेगा आपको one upon two raise to the power two होगा तो वन अपॉन में फोर बन जाएगा। ऐसे ही सम पॉजिटिव और सम नेगेटिव वैल्यूज़ है उनका हमें यूज़ कर लें। अब देखिए इसका ग्राफ बनाने जा रहा हूँ मैं। जब हम इसका ग्राफ बनाएंगे तो यहाँ से आप लोगों के पास एक्स एक्सिस हो गया, वाई एक्सिस हो गया, ओरिजिन हो गया। वैल्यूज़ तो देख पा रहे हो आप, जिसका हमारे पास वन टू थ्री फोर से हम काम चला लेंगे। ऐसे ही इधर आ गया आपका वन टू थ्री फोर।
Minus one, minus two, minus three, minus four. Y की कोई नेगेटिव वैल्यू आनी ही नहीं है तो इधर ना भी लिखें तो कोई प्रॉब्लम नहीं। एक्स की वैल्यू ज़ीरो है, वाई की वैल्यू वन है, ये पॉइंट आ गया फर्स्ट अपना। नेक्स्ट एक्स की वैल्यू वन है, वाई की वैल्यू टू है। अगर आप एक्स की वैल्यू वन ले रहे हो तो वाई की वैल्यू है वो हमारे पास कितनी आएगी भाई, टू आ जाएगी। नेक्स्ट अगर एक्स की वैल्यू टू ले रहे हो तो वाई की वैल्यू है वो फोर बन जाएगी हमारे पास। ऐसे ही अगर एक्स की वैल्यू थ्री लोगे तो वाई की वैल्यू एट चली जाएगी। अब नेगेटिव वैल्यूज़ का यूज़ करता हूँ तो एक्स की वैल्यू माइनस वन ले रहा हूँ तो वाई की वैल्यू प्लस हाफ आएगी, ये हाफ हो गया भाई, तो ये पॉइंट आ गया। नेक्स्ट अगर माइनस टू ले लेता हूँ तो वन अपॉन में फोर आएगी, एक्स की वैल्यू माइनस टू है तो वाई की वैल्यू वन अपॉन फोर आएगी। आप इससे आगे चीज और भी वैल्यूज यूज कर लो। आप जैसे ही माइनस थ्री रखोगे तो वन अपॉन में हमारे पास एट बनेगा, एट बनेगा तो भी एक्स एक्सिस के नियर आएगा, यहाँ एक्स एक्सिस को क्रॉस नहीं करेगा, एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा ये ग्राफ। अब इसको फ्री हैंड कर्व टाइप में ज्वाइन कर दो, ये आपके पास इसका ग्राफ बन गया भाई। किसका ग्राफ आ गया ये, two raise to the power x का ग्राफ आ गया। यहाँ बेस टू लेने का मतलब है मेरा कि मैंने a greater than one use किया है। क्या टू ग्रेटर देन वन है तो आपका यहाँ ए है बेस, तो ए ग्रेटर देन वन का जो ग्राफ है जो स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको बता रहा हूँ वो हमारे पास फाइंड होगी। ऐसे ही आप लोग three raise to the power x, four raise to the power x, five raise to the power x, किसी का भी ग्राफ आपसे बनवा ले, आप सभी का ग्राफ इस मेथड की हेल्प से बना सकते हो। तो ये चीज़ आपको अच्छे से इसमें ध्यान रखनी है। इसके साथ ही साथ मैं आपको और भी कुछ बातें बता दूं कि अपने पास यहाँ पे अगर ए ग्रेटर देन वन है, क्या है भाई अपने पास है ए ग्रेटर देन वन है, तो उसके अंदर कंडीशन बनती है कि two raise to the power x है वो लेस होगा three raise to the power x से, लेस होगा four raise to the power x for all x greater than one. किसके लिए लिख रहा हूँ भाई, अगर x ग्रेटर देन वन है तो आपके पास two raise to the power x less than three raise to the power x less than four raise to the power x on. समझ गए होंगे इसका मीनिंग कि जिसका बेस लार्ज होता जाएगा वो ही हमारे पास लार्ज नंबर होगा, जिसका बेस कम है वो क्या होगा, स्मॉल नंबर होगा। लेकिन कब होगा, जब आपका x ग्रेटर देन क्या होगा, वन होगा। नेक्स्ट हमारे पास रिजल्ट इसी से लिख रहा हूँ, two raise to the power x is equals to three raise to the power x is equals to four raise to the power x, और ये रिजल्ट है ये आपका इक्वल होगा किसके, वन के भाई, for all x is equals to zero. अगर मैं x की वैल्यू ज़ीरो ले लूँ तो ये रिजल्ट अपना किसके इक्वल बनेगा, वन के इक्वल बनेगा भाई। नेक्स्ट ये रिजल्ट रिवर्स हो जाएगा हमारे पास भाई, क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा किसके लिए, for all x less than one के लिए।
अगर x less than one है तो हमारे पास ये बनेगा कि उस केस में two raise to the power x है वो लार्ज होगा comparison to three raise to the power x और four raise to the power x से। तो ये भी प्रॉपर्टीज़ है कुछ हमारे पास मेन मेन पॉइंट्स है, इनको भी बेटे अच्छे से ध्यान रखो आप लोग। इन सब का भी अगर ग्राफ इकट्ठा भी बनाना चाहो तो ध्यान रखना, जैसे ही y है वो आपके पास क्या है भाई, two raise to the power x का ये ग्राफ, आप next three raise to the power x का बनाओगे तो इधर से अंदर आएगा, इधर से बाहर आएगा, इधर से अंदर आएगा, इधर से बाहर आएगा, जैसे जैसे वैल्यू इंक्रीज करते जाओगे आप लोग। केस सेकंड है भाई हमारे पास। सेकंड केस के अंदर यहाँ पे है condition when zero less than x less than one. क्या है भाई, एक्स नहीं ए, ए की कंडीशन है zero less than a less than one के लिए हमारे पास। इस केस में आपको मैं बता दूं कि इसमें क्या होगा हमारे पास कि y is equals to f x is equals to a raise to the power x अगर है तो ग्रेटर देन वन होगा हमारे पास for all x less than zero के लिए भी। नेक्स्ट अपना इक्वल्स टू वन होगा for all x is equals to zero के लिए। और भाई ये ग्रेटर आ चुका तो क्या बच गया, लेस रह गया, लेस देन वन होगा for all all x greater than zero के लिए। देखो कंडीशन इसकी कहानी है वो विपरीत हो गई बिल्कुल। अब कैसे भाई, लेस देन वाले में ग्रेटर हो रहा है, ग्रेटर वाले में लेस हो रहा है, इक्वल वाले में तो वही वन आना है बोथ केस के अंदर। अब इसके लिए फंक्शन किस टाइप का होगा हमारे पास वो मैं आपको बता दूं कि आपका एफ एक्स है वो अज्यूम कीजिए कि two raise to the power किसकी भाई, टू की बजाय यहाँ पे वन अपॉन टू ले लो मैं, raise to the power x है। एफ एक्स है वो आपका one upon three raise to the power x है, one upon five raise to the power x है। ये सब किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ए लेस देन वन या zero less than a less than one को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इस टाइप में अगर है तो उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या बनेगी, उसका जो ग्राफ क्या बनेगा, पहले तो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो देखिए आप, उसके बाद मैं ग्राफ बना के और दिखाऊंगा। तो ये तो है कि x की वैल्यू ज़ीरो है तो y की वैल्यू वन है, ये तो फिक्स है भाई, आएगा ही आएगा जीरो कोमा वन। अब की बार हमारे पास क्या बनेगा, इधर आप देख सकते हो कि x की वैल्यू अगर नेगेटिव में ले रहे हो, माइनस में ले रहे हो, तो आपके पास ये क्या हो रहा है, y increase हो रहा है। x less than zero है तो y greater than one है, इसका मतलब इधर हो गया।
नेक्स्ट आप x greater than zero ले रहे हो तो y less than one, y कम हो रहा है, कम हो रहा है तो इधर डाउन आएगा। इसकी भी यही विशेषता है कि ये भी एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा, एक्स एक्सिस को क्रॉस नहीं करेगा, आप कहीं तक भी इसको आगे ले जाए। तो ये आपके पास क्या बन गया, y is equals to a raise to the power x zero less than a less than one, zero और वन के बीच में हो तो ये आपके पास ग्राफ बनेगा भाई। अब मैं आपको यहाँ पे a की कंडीशन ज़ीरो टू वन के लिए ग्राफ बना के दिखा रहा हूँ भाई। मैंने यहाँ पे ले लिया let y is equals to f x is equals to one upon two all raise to the power x, जहाँ क्या है अपना zero less than a less than one की कंडीशन को फॉलो कर रहा है। आप है वो जीरो और वन के बीच में लाई कर रहा है ना, तो अब इसका ग्राफ बनाएँगे और ग्राफ बनाएँगे तो ध्यान दीजिए क्या करेंगे हम, एक्स वाई, एक्स की वैल्यू अगर आप लोग जीरो लेते हो तो वाई की वैल्यू वन ही आती है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। एक्स की वैल्यू वन लेते हो तो यहाँ वाई की वैल्यू वन अपॉन टू आएगी। एक्स की वैल्यू टू लोगे तो यहाँ वाई की वैल्यू वन अपॉन फोर आएगी। ऐसे ही एक्स की वैल्यू थ्री लोगे तो आप थ्री रख दोगे तो वन अपॉन में एट आएगी। अब सम वैल्यूज है वो नेगेटिव भी ले लो भाई, माइनस का वन अगर ले लिया जाए तो यहाँ पे वैल्यू टू आएगी, लेके देख लो माइनस वन, माइनस वन लेते इसका रेसिप्रोकल होके टू हो जाएगा। माइनस का टू ले लोगे तो आपके पास ये बन जाएगा फोर, और माइनस का थ्री अगर आप लोगे तो ये आपके पास बनेगा क्या भाई, माइनस का एट बन जाएगा। अब वैल्यूज़ आने के बाद ग्राफ बनाने में तो हमें कोई परेशानी होनी नहीं चाहिए। तो इसके लिए क्या ले लो अपना एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है उनको ले लीजिए भाई। वैल्यू है वो मैंने एट तक पहुंचा दी इसमें, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight. Next हमारे पास यहाँ पे आ रहा है भाई, क्या बनेगा आपका, ये प्लस का एट आएगा भाई। नेक्स्ट आप यहाँ से ले रहे हो minus one minus two minus three minus four minus five minus six, चल जाएगा अपना काम। फर्स्ट ही देखिए एक्स की वैल्यू ज़ीरो लेते हैं, वाई की वैल्यू वन, ये पॉइंट आ गया। एक्स की वैल्यू वन लेता हूँ तो वाई की वैल्यू वन अपॉन में टू है, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू वन अपॉन टू, इसका मिड पॉइंट। एक्स की वैल्यू अगर मैं टू लेता हूँ तो वाई की वैल्यू वन अपॉन फोर, और भी इसके इसका मिड पॉइंट हो गया है।
X की वैल्यू थ्री लेता हूँ तो y की वैल्यू वन अपॉन एट, इसका बी मिड पॉइंट, ये पॉइंट यहाँ आ गया। ऐसे ही मैं x की वैल्यू माइनस वन लेता हूँ तो y की वैल्यू टू है भाई, इधर चला गया। X की वैल्यू माइनस टू लेता हूँ तो y की वैल्यू फोर है। X की वैल्यू माइनस थ्री लेता हूँ तो यहाँ से आपकी y की वैल्यू है वो एट बन रही है। तो अब देख लो ये जो भी पॉइंट्स बने हैं इनको एक फ्री हैंड कर्व टाइप में आप लोग इनको ज्वाइन कर दो भाई। ये आपके पास है ग्राफ बन गया किसका, y is equals to one upon two all raise to the power x का भाई। तो यहाँ पे मैंने दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म बता दी है। पहले लॉगरिथम का टॉपिक डाला था एक बार, और अब जो टॉपिक है वो एक्सपोनेंशियल का है। और एक्सपोनेंशियल में किस टाइप से हम लोग ग्राफ बना सकते हैं उसको हमने अच्छे से आपको समझा दिया है। थोड़ा सा ध्यान दोगे तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इजीली इसको समझ भी गए होंगे। नेक्स्ट इसके बाद मैं यहाँ से आपके पास कुछ इक्वलिटीज़ है इसके, उसके बारे में ध्यान दीजिए। इक्वलिटीज़ फर्स्ट, अगर a raise to the power x is equals to a raise to the power y है, क्या भाई हमारे पास है a raise to the power x is equals to a raise to the power y है, तो आप कह सकते हो कि x is equals to y है। क्या कह सकते हो, x is equals to y है। ये तो आप लोग सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हो। जब टू टर्म्स इक्वल है, उनका बेस सेम है, तो उनकी पावर भी क्या होगी, सेम ही होगी। नेक्स्ट सेकंड जो केस हमारे पास बनेगा, अगर a raise to the power x y के इक्वल है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, x is equals to log of y with base a. Logarithm वाला टॉपिक अगर आपने रीड किया हो तो ऐसी कोई समस्या नहीं आएगी। बेस है वो तो बेस ही रहता है, चाहे वो एक्सपोनेंशियल में हो चाहे लॉगरिथम में हो। Y के साथ लॉग लग गया तो ये x आ गया। ये आप यहाँ से ये भी कर सकते हो, जब लॉगरिथम का टॉपिक अगर आपने अच्छे से रीड किया है तो log of a raise to the power x is equals to y, तो x log a is equals to y की हेल्प से वहाँ से भी हम लोग लिख सकते हैं। इसके बाद इससे रिलेटेड मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, तो मेरे पास एग्जाम्पल फर्स्ट है भाई, three raise to the power x square minus three x plus one is equals to, और मैंने ले लिया यहाँ पे वन अपॉन थ्री। क्या ले लिया बेटे, वन अपॉन थ्री। तो देखिए यहाँ से क्या करेंगे हम लोग, three raise to the power x square minus three x plus one is equals to three raise to the power minus one लिख सकता हूँ मैं। अब वही फर्स्ट रिजल्ट हमारा इक्वलिटी वाला, जब बेस सेम है तो उनकी पावर इक्वल हो जाएंगी, पावर इक्वल बनेंगे तो x square minus three x plus one is equals to minus one हो गया।
और x square minus three x plus two is equals to zero बन गया भाई। अब यहाँ से इसके फैक्टर्स कर लेंगे, फैक्टर करेंगे तो एक्स माइनस वन और x minus two is equals to zero बनेगा भाई, माइनस का वन और माइनस का two, either x is equals to one और x is equals to two, ये इसके सॉल्यूशन आ गए। ऐसे ही हमारे पास सेकंड एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ले रहा हूँ और सेकंड में मैंने लिख दिया भाई solve for x three raise to the power x is equals to five. यहाँ से अगर कोई आपसे x की वैल्यू फाइंड करवाता है तो x is equals to बनेगा log of five with base three. क्या बनेगा भाई? Log of five with base three. या ये समझ लो लॉगरिथम की प्रॉपर्टीज़ अगर रीड की और वो आपको याद हो तो आप लोग यहाँ से क्या कर सकते हो, इसमें taking log on both side, x आगे आ जाएगा, log of three is equals to log of five है, लॉग ऑफ थ्री डिवाइड में जाएगा तो इस फॉर्म में लिखा जाएगा। तो ये हमारे पास थी इक्विलिटी। उसके बाद मैं आपसे बात कर रहा हूँ इनइक्विलिटीज़। क्या भाई हमारे पास यहाँ पे इन इक्विलिटीज़, इनइक्विलिटीज़ में फर्स्ट ही केस अपने पास है a raise to the power x greater than a raise to the power y। उसमें इक्वल था, वो इक्विलिटी थी, ये इनइक्विलिटी है। और इनइक्विलिटी को करते वक्त हमें और ज़्यादा सोचना पड़ेगा और ज़्यादा इस पर मेहनत करनी पड़ेगी। मुश्किल तो नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा सा सोच समझ के काम करना पड़ेगा। अब यहाँ से हमारे पास क्या है भाई, डबल कंडीशन आ जाएगी, अलग-अलग केस बनेंगे हमारे पास। क्या क्या बनेंगे, if a greater than one, अगर ए ग्रेटर देन वन है तो आप लोग यहाँ से डायरेक्ट कह सकते हो x greater than y. A greater than one है तो एक्स ग्रेटर देन क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। और नेक्स्ट कंडीशन है if zero less than a less than one, तो उस केस में बनेगा एक्स लेस देन वाई। क्या बनेगा भाई, एक्स लेस देन वाई। ऐसे ही अपने पास नेक्स्ट में इसका सेकंड जो कंडीशन है वो है a raise to the power x greater than y अगर लेता हूँ तो यहाँ से भी हमारे पास डबल केस बनेंगे। ए ग्रेटर देन वन होगा किसके लिए आपके पास है, अगर ए ग्रेटर देन वन है तो then आप यहाँ से कह सकते हो x greater than log of y with base a कहलाएगा। और एक ही कंडीशन अगर आपकी जीरो टू वन है तो then बनेगा x less than log of y with base a बनेगा। तो बेटे ये थी इनइक्वलिटीज़ की प्रॉपर्टीज़, इनको आप लोग अच्छे से रीड कर लें, इन पे वर्क करें। और अब मैं इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ, एग्जाम्पल फर्स्ट ले रहा हूँ यहाँ पे।
और एग्जाम्पल फर्स्ट के अंदर यहाँ पे मैंने ले लिया two raise to the power two x minus one greater than one upon में two raise to the power one minus में एक्स सेवन। क्लियर है? तो यहाँ से क्या करेंगे, क्योंकि इक्वलिटी हो या इनइक्वलिटी हो, हमारा प्रयास एक ही है कि बोथ साइड बेस है वो सेम बनना चाहिए। अब सेम बेस बनाने के लिए हम लोग यहाँ से क्या कर देंगे, two raise to the power two x minus one greater than two raise to the power minus one minus x बन गया है। Two raise to the power two x minus one greater than two raise to the power x minus one लिख सकते हैं माइनस से मल्टीप्लाई करके। अब आप देख पा रहे हो कि आपके पास कंडीशन है ए ग्रेटर देन वन, क्या है भाई, ए ग्रेटर देन वन, और आपने फर्स्ट ही रूल पढ़ा था, देख सकते हो अगर ए ग्रेटर देन वन है तो एक्स ग्रेटर देन वाई हो जाएगा। तो एक्स ग्रेटर देन वाई का मतलब है क्या लिख सकते हो, two x minus one greater than x minus one, और two x minus one greater than x minus one है तो ये आपका बन गया इधर क्या भाई थ्री एक्स और ग्रेटर देन जीरो, वन उधर जाके प्लस होगा तो यहाँ से बन गया एक्स ग्रेटर देन जीरो, या जिसको आप लिख सकते हो x belongs to zero to infinity, क्योंकि एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो यहाँ ओपन इंटरवल रहेगा भाई, क्लोज नहीं आएगा, और इन्फिनिटिव पे ऑलवेज क्या आता है, ओपन आता है। नेक्स्ट मैं एक एग्जाम्पल और करवा रहा हूँ आपको। एग्जाम्पल नंबर सेकेंड है हमारे पास, solve for x one upon three raise to the power one minus two x greater than one upon nine raise to the power x upon two. Clear है? बेस सेम होना चाहिए भाई, बेस सेम बनाओगे तो लेफ्ट का तो ये एज it is रखिए, राइट वाले को देखिए one upon three raise to the power two लिख सकते हैं ना, और इन टू में एक्स अपॉन टू है, टू से टू डिवाइड हो गया, one upon three raise to the power one minus में टू एक्स और greater than one upon three raise to the power x. अब यहाँ कंडीशन क्लियर है कि आपका जो बेस है ना वो क्या है, zero less than one upon three less than one है भाई। It means zero less than a less than one की कंडीशन है, और अगर ये कंडीशन है तो इसके अकॉर्डिंग क्या था, एक्स लेस देन वाई बनेगा भाई, तो वन माइनस में two x less than x हो गए, तो यहाँ से आप लिख सकते हो one less than three x and one upon three less than x, जिसको क्या कह सकता हूँ मैं यहाँ से, x greater than one upon three हो जाएगा।
और x greater than one upon three है तो इसका सॉल्यूशन क्या हो गया? X belongs to one upon three to infinity. ये आपके पास इनइक्वलिटी के ऊपर डिपेंड क्वेश्चन थे। तो आज का हमारा जो मेन टॉपिक था वो था बेटे आपका क्या, EXPONENTIAL FUNCTION था, जिसके ग्राफ, जिसकी डेफिनेशन, जिसकी कंडीशन मैंने डिटेल से आपको बता दी। इक्वलिटी और इनइक्वलिटी के ऊपर बेस्ड जो क्वेश्चन थे वो भी आपको करवा दिए। इससे रिलेटेड जो भी मटेरियल, जो भी बुक आपके पास हो, उससे आप लोग इसमें और ट्राई करोगे क्वेश्चंस, तो जो भी हमारा फाउंडेशन का टेस्ट होना है उसके अंदर एक अच्छी कामयाबी आप लोगों को मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर हाजिर होते हैं।